ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये अमेरिकी रक्षा विभाग ने जारी की है, जिसमें कहा गया है कि अफगानिस्तान छोड़ने वाले ये आखिरी अमेरिकी सैनिक है। यानी 20 साल बाद गुपचुप तरीके से अपने सभी हथियार Taliban को देकर America ने अफगानिस्तान छोड़ दिया। अब दुनिया भर के विश्लेषक सवाल उठा रहे हैं कि अफगानिस्तान का अब क्या होगा, लेकिन हमारा सवाल दूसरा है और सवाल ये है कि अब पाकिस्तान का क्या होगा। दरअसल 10-15 दिन पहले की बात है जब तालिबानी चरमपंथी काबुल के राष्ट्रपति भवन में जमीन पर लेटकर बैठकर और सोफों पर लेटकर कबाब पेल रहे थे। सड़कों पर अफरा तफरी थी, उड़ते विमानों से लटकते लोग आसमान से टपक रहे थे। दुनिया के देश अपने अपने दूतावास बंद करके वहां से निकलने का रास्ता तलाश कर रहे थे, लेकिन तब पाकिस्तान में जश्न मनाया जा रहा था। जश्न के हालात ये थे कि इमरान खान ने इसे अफगानिस्तान की आज़ादी तक बता दी। नमस्कार, rang de basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप, मैं हूं rajeev choudhary. गुजरते इन 15-16 दिन के बाद जैसे तैसे दुनिया के देश तो वहां से निकल गए, लेकिन अब America भी निकल गया। पाकिस्तान में मायूसी है और मायूसी का कारण है पाकिस्तान वाला Taliban. अब एक तो इस Taliban के हमले में दो पाकिस्तानी सैनिक मारे गए, दूसरा अफगान Taliban के प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने पाकिस्तान को साफ-साफ बोल दिया कि Tehreek-I-Taliban पाकिस्तान से उसे खुद निपटना होगा, उनकी लड़ाई वैध है या अवैध ये पाकिस्तानी उलेमाओं और मजहबी मदरसा छाप हस्तियों पर निर्भर है। लेकिन राजनीतिक विश्लेषक इस बयान को आगे पाकिस्तान की बेबसी के रूप में देख रहे हैं कि पाकिस्तान का क्या होगा, क्या पाकिस्तान Tehreek-I-Taliban को रोक पाएगा या पाकिस्तान में कुछ बड़ा होने वाला है।
आज अफसोसनाक खबर आई है जनाब अफगानिस्तान की जानिब से कि पाकिस्तानी चौकी पर ये हमला हुआ है, दो जवान हमारे शहीद हुए हैं। ये वही खदशा है जो हम कह रहे थे कि टीटीपी के लोगों को आपने एकदम से खोला, खोल दिया, छोड़ दिया और उसके बाद अब अफगानिस्तान के ज़बीहुल्लाह मुजाहिद भी ये कहते हुए नजर आए कि टीटीपी जो है वो पाकिस्तान का मसला है।
पहली बात तो ये है, दो अलग, दो अलग तंजीम नहीं है, मैं समझता हूँ दे जॉइंड। दूसरी बात मैं आपको कहना चाहता हूँ कि मैं हैरान हूँ कि इनका क्या रिएक्शन था अफगान Taliban का। क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा ये हमारा खेल नहीं है, टीटीपी और पाकिस्तान खुद बात करें एक एक के साथ। तो इसके माने यू गॉन बैक।
आमतौर पर प्रचलित कहावतें हैं कि बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से खाए, या सांप सबसे पहले उसे डसता है जो उसे दूध पिलाता है। लेकिन पाकिस्तान ने अपने यहाँ सांपों को दूध के साथ दारू भी पिलाई, मजहबी दारू, जिसका नशा कराकर वो अफगानिस्तान और कश्मीर जीतना चाहता था। लेकिन मजहबी नशे के उन्माद में आतंकवादी पाकिस्तान के गले के ऐसे सांप बन चुके हैं जैसे एक Tehreek-I-Taliban.
कैसे बना पहले ये जानते हैं। दरअसल 9/11 के हमले में America ने अपने करीब 3000 नागरिक खोए थे। उस समय America को लादेन चाहिए था, Taliban ने देने से मना कर दिया था। America को साउथ एशिया में कोई साथी नहीं मिल रहा था या कहो भाड़े का टट्टू नहीं मिल रहा था। तब America के तत्कालीन राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने घोषणा करी कि जो आज हमारे साथ नहीं वो आतंकवाद के साथ है। पाकिस्तान इसमें सबसे आगे आया, खूब मोटा माल America से लिया और अपने ही पाले आतंकवादी यानी अलकायदा और Taliban पर भयंकर हमला शुरू करा दिया। ये वो दौर था जब नवाज शरीफ को गद्दी से पटक कर परवेज मुशर्रफ खुद ही पाकिस्तान का राष्ट्रपति बन गया था। या कहो ये वो दौर था जब मुशर्रफ ने 4000 से ज़्यादा पाकिस्तानियों को उठाकर पैसों के बदले America को बेच दिया था। America हमला शुरू तो हो चुका था, मुजाहिद इधर उधर भागने भी लगे, कुछ तोरा बोरा की गुफाओं में सरकने लगे तो कुछ सीमा पार अपने वतन पाकिस्तान लौटने लगे। पर वापस लौटने वालों पर पाकिस्तान आर्मी भी गोली बरसा रही थी। इस कारण स्वात घाटी में पाकिस्तानी आर्मी का विरोध होने लगा। नतीजा कबीला इलाकों में कई विद्रोही गुट पनपने लगे। शुरू में इसे भारत की साजिश बताकर आईएसआई ने इन्हें कश्मीर के लिए तैयार करना शुरू कर दिया, लेकिन तैयार होकर इन्होंने अपना रुख बदल दिया या कहो मकसद बदल दिया। लेकिन कहानी यहाँ से भी करीब 50 साल पीछे जाती है। असल में पाकिस्तान का एक राज्य है खैबर पख्तूनख्वा, जिसे केपीके भी कहा जाता है। साल 1970-72 के बीच इसी खैबर पख्तूनख्वा के बन्नू जिले के लांडी ढोक गांव में चार भाइयों के बीच एक लड़के का जन्म हुआ था। नाम रखा गया था बैतुल्लाह। मजहबी मान्यताओं का एकदम पक्का, कुरान और हदीस पढ़कर 7वीं सदी के मदीने की रियासत का ख्वाब बुनने लगा। जब बड़ा हुआ, कैमरा संगीत से भी नफरत होने लगी, मीडिया के सामने भी नहीं आता और देखते ही देखते Taliban में शामिल हो गया। 2004 तक अफगान से भागे अलकायदा और Taliban के चरमपंथी बड़ी संख्या में पाकिस्तान में जमा हो चुके थे। इस दौरान इनकी अगुवाई एक नेक मोहम्मद कर रहा था, लेकिन साल 2004 में नेक मोहम्मद को पाकिस्तान आर्मी निपटा देती है। नेक मोहम्मद की मौत के बाद मुल्ला दादुल्ला सहित Taliban के 5 प्रमुख कमांडरों ने एक मीटिंग में भाग लिया, जिसमें इसी बैतुल्ला को महसूद क्षेत्र का मुल्ला उमर का गवर्नर नियुक्त कर दिया जाता है। अब इसका नाम हो गया बैतुल्ला महसूद। पर किस्सा कुछ और भी था। इसी दौरान America गुआंतानामो बे जेल से रिहा करता है महसूद क्षेत्र के एक अन्य तालिबानी आतंकी अब्दुल्ला महसूद को। नेक मोहम्मद का बदला लेने के लिए बैतुल्ला महसूद ने अब्दुल्ला महसूद के साथ मिलकर पाकिस्तानी Taliban का सपना बुनना शुरू कर दिया। हालांकि ये सपना अभी देखा ही जा रहा था, लेकिन एक दूसरा गुट था, ये तो गुट था कारी जैन का, ये भी कबीलाई गुट था और इस्लाम के निज़ाम के लिए America अफगान आर्मी से लड़ रहा था। 72 हूर और जन्नत का लालच बेचकर इसने भी मदरसों से कुछ लोग अपने साथ जोड़ लिए थे। पर बताया जाता है कारी जैन को शक था कि गुआंतानामो जेल से रिहा अब्दुल्ला महसूद उनकी जानकारी America को ट्रांसफ़र कर रहा है और उसे एजेंट समझकर इसकी जानकारी पाकिस्तानी आर्मी को लीक कर दी।
इसके बाद पाकिस्तानी आर्मी ने छापामारी में अब्दुल्ला महसूद को निपटा डाला और बाद में उसके कई प्रमुख साथी एक बम विस्फोट में मारे गए। इससे घबराए महसूद ने फरवरी 2005 में पाकिस्तानी सेना के साथ युद्ध विराम की घोषणा कर दी। दोनों के बीच समझौता हुआ कि पाकिस्तानी सेना बैतुल्ला महसूद के नियंत्रण वाले महसूद क्षेत्रों से अपने सैनिकों को वापस लेगी तथा साथ ही 20 मिलियन अमेरिकी डॉलर उन पीड़ित परिवारों को मुआवजे के तौर पर देगी जो उसके सैन्य अभियान के दौरान घायल हुए या मारे गए। फरवरी में समझौता हुआ और जुलाई तक बैतुल्ला महसूद ने इंतजार किया, लेकिन मुआवजे की 20 मिलियन तो क्या एक फूटी कौड़ी भी किसी पीड़ित परिवार को नहीं दी गई। जब बैतुल्ला महसूद ने पाकिस्तानी आर्मी से मुआवजे के बारे में पूछा तो झूठी पाकिस्तान आर्मी इस वादे से मुकर गई। अब बैतुल्ला ने महसूद और वजीरिस्तान के तेरह संगठन अपने साथ जोड़ लिए और गठबंधन करके एक आतंकी गुट बनाया, नाम दिया Tehreek-I-Taliban. तहरीक का अर्थ होता है उकसाना और तालिब का तो अर्थ आप जानते हैं छात्र होते हैं, यानी उकसाने वाला संगठन और अल्लाह के निजाम के लिए पाकिस्तानी सेना पर हमले शुरू कर दिए। जून 2009 आते आते पाकिस्तान सेना के समेत करीब पचास हजार लोग स्वात घाटी खैबर इलाके में मारे जा चुके थे। Tehreek-I-Taliban एक खौफ का पर्याय बन चुका था और खौफ खाए पाकिस्तान ने जून 2009 में 50 लाख का इनाम बैतुल्ला महसूद के सर पर रख दिया और America से मदद मांगी। 5 अगस्त 2009 की रात थी। बैतुल्ला महसूद जब अपनी दूसरी पत्नी के साथ जंगारा में अपने ससुर के घर पर था, तब यूएस आर्मी के एक ड्रोन ने मकान पर हमला किया और इसमें बैतुल्ला महसूद का सह परिवार काम तमाम हो गया। बैतुल्ला महसूद मारा गया या नहीं, लेकिन इस पर संशय बरकरार था। कहीं से कोई खबर नहीं आ रही थी। Taliban का कोई लीडर इसे मानने से इनकार करता रहा। पर 18 अगस्त को मुल्ला उमर ने पुष्टि की कि बैतुल्ला मारा गया। इसके दो दिन बाद यानी 20 अगस्त को अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने भी एक रेडियो संबोधन में कहा कि हमने बैतुल्ला महसूद को निपटा डाला। बैतुल्ला महसूद की मौत के बाद पाकिस्तान को यकीन था कि Tehreek-I-Taliban खत्म हो जाएगा, लेकिन अब इसके एक नए लीडर का चुनाव शुरू हुआ। लीडर के लिए तीन नाम मुख्य थे, हकीमुल्ला महसूद, मौलाना अजमुतुल्ला और वलीउर रहमान। सभी चर्चाओं के बाद एक दिन में 300 पाकिस्तानी सैनिकों को निपटाने वाले हकीमुल्ला महसूद को टीटीपी का नेता चुना गया और पाकिस्तान आर्मी पर फिर हमले चालू हो गए। पाकिस्तान हकीमुल्ला महसूद की टीटीपी से निपटने में लाचार हो गया और इस बार फिर America की शरण में पहुंचा। अंत में नवंबर 2013 में पाकिस्तान Taliban का सरगना हकीमुल्ला महसूद भी America के एक ड्रोन हमले में मारा गया। पाकिस्तान ने एक बार फिर राहत की सांस ली। पाकिस्तान के अखबारों में हकीमुल्ला महसूद की मौत का जश्न मनाया जा रहा था। दूसरी तरफ Tehreek-I-Taliban पाकिस्तान ने असमतुल्ला शाहीन बिटानी को अपना कार्यवाहक नेता चुन लिया, क्योंकि अब Tehreek-I-Taliban को एक खतरनाक लीडर की तलाश थी जो अल्लाह के मार्ग से भटके पाकिस्तानियों को सही इस्लाम समझा सके।
जल्दी तलाश पूरी हुई और मलाला पर गोलियां बरसाने वाला अमेरिकी द्वारा पाँच मिलियन डॉलर का इनामी मुल्ला फजलुल्लाह Tehreek-I-Taliban का नया लीडर बन गया, जिसने आते ही America में कई बड़े हमलों को संचालित किया और दिसंबर 2014 को तो पेशावर के pakistan के आर्मी पब्लिक स्कूल में हमला करके 130 बच्चों समेत एक सौ इक्यावन लोगों को मौत की नींद सुला दिया। इन हमलों के बाद एक बार फिर पूरी पाकिस्तानी सरकार घुटनों पर आ गई। चारों तरफ मातम ही मातम पसरा था। यहाँ तक भारत में अनेकों लोगों ने अपनी सोशल मीडिया की डीपी पर मोमबत्ती लगाकर उन बच्चों को श्रद्धांजलि दे दी। एक बार फिर रोता बिलखता pakistan America के पैरों में गिड़गिड़ाने लगा। थोड़ा समय तो लगा, लेकिन एक बार फिर एक ड्रोन अटैक हुआ और साल 2018 में मुल्ला फजलुल्लाह को मार गिराया गया। ये वो समय था जब pakistan गुड Taliban और बैड Taliban कहा करता था, यानी अच्छा Taliban अफगानिस्तान और भारत पर हमला करता है और बुरा Taliban pakistan पर। जबकि pakistan के लिए शर्म से डूब मरने वाली बात यह थी कि जब उसके मासूम बच्चे आतंक से मारे जा रहे थे, तब वह इसी आतंक को महिमा मंडित करते हुए कश्मीरी आतंकी बुरहान वानी को अपना शहीद तक बता रहा था। खैर, मुल्ला फजलुल्लाह के बाद आतंक के सरगना की जो गद्दी खाली हुई थी उसे फिर भरा गया। इस बार नेता चुना गया जियाउल हक उर्फ अबू उमर खुरासानी को। एक इसका उप प्रमुख बना मौलाना फ़कीर मोहम्मद। लेकिन इसके कुछ दिनों बाद मौलवी फ़कीर मोहम्मद को America के इशारे पर अफगान आर्मी ने पकड़ लिया और उसे जेल में बंद कर दिया। अब पिछले कुछ महीनों पहले America के जाने की घोषणा के बाद Taliban ने जैसे ही काबुल की ओर बढ़ना शुरू किया तो Tehreek-I-Taliban के पाँच हज़ार से ज़्यादा लड़ाके भी Taliban के साथ थे, जो काबुल फतेह तक साथ बने रहे। इधर pakistan जब अफगान Taliban की जीत का जश्न मना रहा था, तब उसी दौरान अफगान Taliban ने Tehreek-I-Taliban के संस्थापक बैतुल्ला महसूद के कभी दाहिने हाथ रहे और उनके ड्राइवर कमांडर जोली समेत कमांडर वकास महसूद, हमजा महसूद, जरकावी महसूद, जैतुल्ला महसूद, हमीदुल्ला महसूद, डॉक्टर हमीद महसूद और मजहर महसूद समेत इन सभी के अलावा pakistan का सबसे बड़ा सरदर्द मौलवी फ़कीर मोहम्मद को भी अफगान जेल से रिहा कर दिया। हालांकि इनकी रिहाई से पहले ही Tehreek-I-Taliban ने खैबर पख्तूनख्वा में चीन के नौ इंजीनियरों को ले जा रही बस में चाइना के नौ इंजीनियरों को मारकर एक बार फिर pakistan को अपना रुतबा दिखा दिया। कई बम ब्लास्ट का आरोपी मौलवी फ़कीर मोहम्मद वो शख्स है जिसका नाम सुनते ही pakistan को पसीना आ जाता है। बताया जा रहा है कि एक बार फिर रिहा होते ही मौलवी फ़कीर ने बलूचिस्तान और खैबर पख्तून में आज़ादी की लड़ाई का बिगुल बजा दिया और लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि अब pakistan में व्यवस्था को बदलना होगा। इसके लिए सभी संसाधन बलूचिस्तान और खैबर पख्तून की लड़ाई लड़ रहे लोगों को मुहैया कराए जाएंगे। मौलवी के इस भाषण ने इमरान खान को बहुत बड़ी टेंशन दी, जिसकी गूंज इस्लामाबाद से छपने वाले अखबारों में सुनी जा रही है। यानी सच हुआ कि जो सांप को पालता है सांप उसे भी नहीं बकसता। Tehreek-I-Taliban के खौफ से आज pakistan का यही हाल हो रहा है, पर बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी।